स्टूडेंट्स iicepatranga से मैं जमाल अहमद एक और क्लास लेकर हाजिर हूँ। बहुत छोटी सी क्लास है और बहुत काम की है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, यदि मैं ये होता, यदि मैं वो होता, इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं अक्सर स्टूडेंट्स को इनको बनाने में और इनको बोलने में उनको दिक्कत होती है। तो मैंने कहा क्यों ना ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाए हमारे स्टूडेंट्स के लिए। देखिए कैसे सेंटेंस, जैसे यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता, यदि मैं एक अध्यापक होता, अगर मैं तुम्हारी जगह होता, अगर मैं तुम्हारा बाप होता, अगर तुम मेरी जगह होते। ऐसे बहुत सारे सेंटेंस जब बनाने होते हैं तो हम थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं। स्टूडेंट हमारे जो है वो थोड़ा सोचने लगते हैं कैसे बनेगा ये। बहुत इजी है, एक बार जब मैं समझा दूंगा तो फिर आप भूलेंगे नहीं बिल्कुल भी, इसकी प्रैक्टिस करिएगा। तो देखिए ऐसे सेंटेंस जो होंगे, यदि मैं ये होता, यदि मैं वो होता, तो if I वर से बनाएंगे। If I were, if I were, ठीक है, if I वर से शुरुआत करेंगे। अगर मैं होता, जैसे यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता, if I were the prime minister of India, अगर मैं भारत का प्रधानमंत्री होता, if I were the prime minister of India. यदि मैं एक अध्यापक होता, इफ, यहाँ पे आई छूट गया था, if I were a teacher, if I were teacher, ठीक है, अगर मैं तुम्हारी जगह होता, if I were you, बस बन गया, यानी अगर मैं तुम होता, मैं तुम्हारी जगह होता, if I were you, ठीक है स्टूडेंट। अगर मैं तुम्हारा बाप होता, if I were your father, if I were your father, if I were your father, ठीक है। और अगर तक इस तरह कहा जाए, अगर तुम मेरी जगह होते, if you were in my place, ऐसे बनाएंगे इसको, if you were in my place, ठीक है स्टूडेंट। है ना कितना आसान, बहुत आसान है। बस एक बार आप इसको समझ लीजिए कि if I वर से बनाना है हमको, और लास्ट में होता, ऐसा होता, तुम होते, मैं होता, मैं ये होता, मैं वो होता, ऐसे सेंटेंस में बनाएंगे। इसके और भी कैटेगरीज आती हैं, इनको उनको बाद में हम सीखेंगे। सिर्फ आज आपको इतना सीखना है कि यदि मैं ये होता, यदि मैं वो होता, ठीक है। तो यदि मैं भारत का प्रधानमंत्री होता, if I were the prime minister of India, यदि मैं एक अध्यापक होता, if I were a teacher, अगर मैं तुम्हारी जगह होता, if I were you, अगर मैं तुम्हारा बाप होता, if I were your father, अगर तुम मेरी जगह होते, if you were in my place. ठीक है स्टूडेंट, तो ऐसे बनाएंगे। और एक और प्रॉब्लम आती है बच्चों को, काश वाले में प्रॉब्लम आती है। काश, काश वाले सेंटेंस नहीं बोल पाते हैं, ना लिख पाते हैं। काश मैं उड़ पाता, काश मैं आपसे मिल पाता, काश मैं तुम्हें समझा पाता, काश मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोल पाता, काश मैं एक डॉक्टर बन सकता। तो ऐसे सेंटेंस जो होते हैं उनमें भी प्रॉब्लम आती है। तो इस तरह के जो सेंटेंस आएंगे हम उनको बनाएंगे I wish I could say. कैसे बनाएंगे? I wish I could लगाकर बनाएंगे। काश मैं उड़ पाता, I wish I could fly, बस बन गया। I wish I could fly. काश मैं आपसे मिल पाता, I wish I could meet you. काश मैं आपसे मिल पाता, I wish I could meet you. काश मैं तुम्हें समझा पाता, I wish I could make you understand. I wish I could make you understand. देखिए, मेक समबडी अंडरस्टैंड होता है किसी को समझाना। समबडी मतलब किसी को, तो किसी के लिए उसकी, उस, जिसको समझा रहे हैं आप उसका नाम आ जाएगा। जैसे काश मैं अब्दुल को समझा जा, समझा पाता, तो I wish I could make Abdul understand, you की जगह अब्दुल हो जाता। काश मैं उसे समझा पाता, I wish I could make him understand. काश मैं पापा को समझा पाता, I wish I could make father understand. ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरह से बनाएंगे। क्लियर है ना? चलिए, काश मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोल पाता, I wish I could speak English fluently, ऐसे बनाएंगे। I wish I could speak English fluently. English, Hindi, Urdu, जब भी किसी सब्जेक्ट की बात हो, लैंग्वेज की बात हो, तो वहाँ पहला अक्षर कैपिटल लिखा जाता है। ठीक है, तो I wish I could speak English fluently, इस तरह से बनाएंगे इसको। काश मैं एक डॉक्टर बन सकता, या काश मैं एक डॉक्टर बन बन पाता। ठीक है, तो I wish I could become a doctor. ठीक है, इस तरह से बनेगा। बहुत आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप इसको वीडियो को दो बार तीन बार देखिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए। और हाँ, आज मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि कमेंट में पांच सेंटेंस इस तरह के अपने मन से आप बना के दीजिए मुझे। ठीक है, काश मैं ये होता, काश मैं वो होता, पांच सेंटेंस। और इसी तरह से अगर मैं ये होता, अगर मैं वो होता। ठीक है, यहाँ पे काश अगर मैं ये कर पाता, ठीक है, और वहां पर काश मैं ये होता, सॉरी यदि मैं ये होता, यदि मैं ये होता, यदि मैं वो होता, इस पर पाँच और काश वाले पर पाँच, इन दोनों पर पाँच पाँच सेंटेंस आपको कमेंट बॉक्स में लिख, लिखना है। हिंदी ना लिखिए कोई प्रॉब्लम नहीं, केवल इंग्लिश लिख दीजिए। ठीक है स्टूडेंट, ये काश वाली ये जो मैंने समझाया है ना, इसकी एक वीडियो भी यूट्यूब पर मौजूद है जो मैंने बनाया था, बहुत पहले बनाया था, वो अगर आप देखना चाहें तो उसको देख सकते हैं, यहाँ पर उपलब्ध है। ये iicepatranga के चैनल पर आप जाएंगे जब, तो वीडियोस पर जब आप क्लिक करेंगे यहाँ वीडियोस पर, तो यहाँ नीचे आपको मिलेगी। बहुत पहले बनाया था, अच्छी वीडियो थी, बट उस वक्त सब्सक्राइबर कम थे, लोगों को पता नहीं था, तो वो वीडियो उतना नहीं चल पाई थी, लेकिन जिन्होंने देखा उसको लाइक किया बहुत। ठीक है, ये काश वाली देखिए इधर, ये काश, ठीक है, ये काश वाली है, इस पर ऐड आएगा, इसको चलिए छोड़ देता हूँ। ये काश, I wish I had, I if only, और इसमें कई चीज़ें मैंने बताई हैं। ठीक है, तो अगर आप इसको देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी जो है वीडियोस अवेलेबल हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।